साथियों, परिवार का चुनाव तो हम नहीं कर सकते, माता पिता और भाई बहन कौन होंगे ये ईश्वर प्रदत्त होता है। लेकिन हमारे जीवन में जो दूसरे रिश्ते हैं, चाहे वो प्रेम का रिश्ता हो, मित्रता का रिश्ता हो, पार्टनरशिप का रिश्ता हो, इस पर हम अपने विवेक का इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, यदि आप वृषभ लग्न के व्यक्ति हैं, जातक हैं, जातिका हैं, तो आपके लिए बहुत खास जानकारी यह है कि ये पांच जो लग्न है ये आपके लिए सदैव फेवरेबल रहेंगे। बहुत कम आशंका है कि किसी प्रकार का धोखा आपको दें, आप इन पर विश्वास कर सकते हैं। इन पांच लग्नों में सर्वाधिक खास है मिथुन लग्न, सिंह लग्न, कन्या लग्न, मकर लग्न और कुंभ लग्न। मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, इस विशेष श्रृंखला में हम एक बहुत ही आम लेकिन खास प्रश्न के बारे में चर्चा कर रहे हैं। आम इसलिए है ये प्रश्न क्योंकि हर एक समय ये हमारे दिल में, दिमाग में कौंधता रहता है। कौन सा व्यक्ति मेरे लिए कैसा है, कहीं ये व्यक्ति मुझे धोखा तो नहीं दे देगा, कहीं इससे प्रेम करके मुझे पछताना तो नहीं पड़ेगा, कहीं इस व्यक्ति के साथ में पार्टनरशिप में बिजनेस करके मुझे धोखा तो नहीं मिलेगा। तो आम हो गया। खास इसलिए क्योंकि इसके जो परिणाम हैं वो बेहद गंभीर हो सकते हैं और जीवन इतना छोटा है कि ये एक्सपेरिमेंट करने के लिए तो बिल्कुल नहीं है। तो आपकी इस परेशानी को हम बहुत आसानी से सरलतम तरीके से हल कर पाएं, इसलिए ये श्रृंखला लेकर के आए हैं। और इस श्रृंखला में चूंकि ये आज दूसरा एपिसोड है तो वृषभ लग्न की हम चर्चा करेंगे। आपने सुना ही होगा, बचपन से हम सुनते चले आए हैं कि हम अपना परिवार नहीं चुन सकते, माता पिता नहीं चुन सकते, कौन हमारा भाई होगा कौन बहन होगी हमारे हाथ में नहीं है, बाय डिफॉल्ट है, ईश्वर की कृपा है। लेकिन किसके साथ में हम मित्रता में पड़ेंगे, किसके साथ में हम प्रेम में पड़ेंगे, किसके साथ में मिलकर के हम व्यापार करना चाहते हैं, इस पर तो हमारा वश है। हम अपने विवेक का, अपने दिमाग का इस्तेमाल कर सकते हैं और कई बार अपने विवेक का इस्तेमाल करने के बावजूद भी गलत निर्णय हो जाते हैं।
तो ऐसे गलत निर्णय आप न लें, इसके लिए रिसर्च करना हमारा उत्तरदायित्व है। पिछले एपिसोड में हमने मेष लग्न की चर्चा की थी, आज वृषभ लग्न की चर्चा करेंगे और आने वाले समय में हम और भी जो लग्न है तो लग्न दर लग्न हम चर्चा करेंगे। यदि आप अपने लग्न से संबंधित एपिसोड देखना चाहते हैं तो यहाँ आई बटन में हमने आपको उसका लिंक प्रोवाइड कराया है, जाकर के आप जरूर देख सकते हैं। तो साथियों, वृषभ लग्न बेहद ही खूबसूरत, बेहद ही शानदार, बेहद ही शौकीन लोगों का, एक्सपेरिमेंटल लोगों का लग्न होता है। वो बधाई के पात्र हैं जो भी वृषभ लग्न के हैं। तो वृषभ लग्न के लिए चार ऐसे लग्न हैं जिनके साथ में वो अपने रिलेशनशिप को आगे बढ़ा सकते हैं, इवन आंखें मूंद करके भी बढ़ा सकते हैं, ग्रहों की स्थिति चाहे जैसी भी हो। तो वृषभ लग्न में हम सबसे पहले चर्चा करेंगे मिथुन लग्न के लोगों की। यदि आप वृषभ लग्न के हैं तो मिथुन लग्न के जो व्यक्ति आपके जीवन में हैं या आएंगे, वो आपके पर्सनैलिटी को डेवलपमेंट करने का कार्य करेंगे, आपके वाणी में आकर्षण लाने का प्रभाव करेंगे, क्योंकि उन पर बुध का प्रभाव बहुत अच्छा होता है। जब भी कभी आप आकस्मिक संकट में पड़ जाएंगे, मिथुन लग्न का व्यक्ति यदि आपके जीवन में है, किसी भी रूप में यदि है, तो वो आपके साथ में खड़ा होगा। प्रेम में यदि आप पड़ते हैं तो मिथुन के साथ में आपका बहुत अच्छा तारतम्य जरूर बन जाता है। तो मिथुन लग्न पर आप एक प्रकार से मोहर लगा सकते हैं। और ये जो जितनी भी बातें अभी मैंने मिथुन लग्न के बारे में कही, वो लगभग लगभग सारी बातें, क्योंकि बुध के आधिपत्य में मिथुन और कन्या ये दोनों लग्न होते हैं, तो इन दोनों लग्नों के लिए आपका जो साथ है और आपके लिए इनका जो साथ है, ये श्रेष्ठ साथ साबित होता है। साथियों, अगला लग्न है सिंह लग्न। सिंह लग्न किस लिए? क्योंकि आपके लिए सुखेश अर्थात सुख के जितने संसाधन हैं, जितने रिसोर्स हैं, उनके लिए सिंह राशि उत्तरदायी होती है। तो सिंह लग्न का व्यक्ति यदि आपके जीवन में आएगा तो वो अपार प्रेम लेकर के आएगा। प्रेम के मामले में आप उस पर अंधा विश्वास कर सकते हैं, वो कभी आपको धोखा नहीं देगा। सुख के जितने साधन हैं उनको आनंद तक पहुंचाने का, क्योंकि सुख एक शुरुआती बिंदु है लेकिन आनंद एक चरम बिंदु है। तो इस पूरी यात्रा में सिंह लग्न का जो जातक है वो आपके लिए एक परफेक्ट पार्टनर जरूर साबित होता है। अगला जो लग्न है वो है मकर लग्न। और वैसे भी वृषभ लग्न के लिए शनिदेव जो है वो बेहद ही योग कारक और सबसे फेवरेबल ग्रह होते हैं। मकर लग्न का व्यक्ति आपके जीवन में भाग्योदय लेकर के आएगा ही आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, तो उसको भी आप यस कर सकते हैं।
अगला जो लग्न है वो भी शनिदेव का ही लग्न है। जी हां, मैं चर्चा कर रहा हूं कुंभ लग्न की। कुंभ लग्न का जो व्यक्ति है आपके लिए बड़ा फेवरेबल होगा। आपके जीवन में जो अनुशासन है उस अनुशासन के बीज बोने का कार्य कहीं ना कहीं कुंभ लग्न का व्यक्ति करेगा। आपका जो काम है, आपकी जो आजीविका है, आपका जो कर्म है, उसको एक्सेलेंस तक ले जाने का, उसको एक्सप्लोर करने का कार्य कुंभ लग्न का व्यक्ति करेगा। हो सकता है कि आपको किसी बड़े पद की प्राप्ति कुंभ लग्न के व्यक्ति से हो जाए। आपका सरकारी कार्य कभी भी यदि अटकेगा तो वो कुंभ लग्न के व्यक्ति की वजह से ही आगे बढ़ पाएगा। कुंभ लग्न का व्यक्ति ही उस बाधा को दूर करेगा। तो ये चारों खास तौर पर हमने जिन लग्नों की चर्चा की, ये आपके लिए फेवरेबल लग्न है। इस श्रृंखला में तो हम फेवरेबल बातें कर रहे हैं, इसके बाद में जो श्रृंखला लेकर के आएंगे उसमें हम चर्चा करेंगे कि किन किन लग्नों से आपको दूर रहना चाहिए। और जहां तक बात विवाह संपन्न करने की होती है वो इस श्रृंखला में शामिल नहीं है, क्योंकि विवाह के लिए हमें भावों का भी मिलान करना होता है, हमें ग्रहों का भी मिलान करना होता है, हमें आने वाली दशाओं अंतर्दशाओं का भी मिलान अवश्य ही करना होता है। तो मुझे लगता है कि वृषभ लग्न के लोगों के मन में यदि ऐसी जिज्ञासा थी तो वो शांत अवश्य हो गई होगी। तो साथियों, आज के लिए केवल इतना ही, और इसी मंगल कामना के साथ में कि आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।